हलो गाइस कैसे हैं आप सब उमीद अच्छे होंगे और मैं हूँ आपका दोस्स बिंदू आज वापस एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आया हूँ जो वीडियो होने वाला मेमरी कार्ट करिके हमार Lisa क wichtig और को कउन सा मेमरी कार्ट हम ़ोग्वे णहीं करें कॉर्कि मेमरी कार्ट बहुँ जादा मार्गे quarto नहीं करें Kita इसका मतलब बहु सारा लोगों को पता नहीं होता है, बहु सारा लोगों को पता होता है, तो उनको यह नहीं पता होता है कि कौन से memory card हमारे gadgets को सपोर्ट कर रहा है, जैसे मैं यह camera यूज कर रहा हूँ, तो यह camera कौन से memory card को सपोर्ट करता है, जैसे मेरा mobile है, उस mobile में मेरा कौ कि उस सारा points का मतलब क्या होता और उसको हमारे life में कैसी उच करना चाहिए उसके वाल आया HD XC, Secure Digital Extended Capacity जो हमारे आज कल कैमरा में उच होता है जैसे 4K को reward करना हो तो HD XC काड उच करते हैं क्योंकि इसका जो capacity होता यह काफिया आदा extended होता है मतलब 123GB, 256GB, 400GB, 512GB, 1 TV इतना बड़ा बड़ा एक साइस का एक काड आता है जो हमारे कैमरा को सपोर्ट काता है तो आज कल जो भी कैमरा आ रहा ना उसमें HD XC काड आ रहा है HD XC 1 और HD XC 2 का मतलब ही होता है HD XC 1 में जो read or write speed होता है वो 90 Mbps का होता है 90 Mbps का मतलब होता है कि 90 Mbps पर second वो read करेगा और 90 Mbps पर second वो write करेगा इस पर दिखा हुआ भी होगा 300 Mbps नियान से देखेगा यह HD XC 2 काड है इसका मतलब होगा कि आपका जो 4G का फाइल होता है वो 100 Mbps मिनिमम उसको चाहिए मतलब एक सेकेंड में वो 100 Mbps का फाइल बनाएगा तो यह HD XC 2 का मतलब होता है और इस पर लिखा हुआ है भी 90 भी 90 का मतलब होता है कि 90 Mbps minimum इसका read or write speed है ना भी wash condition में इसका read or write speed होगा वो 90 Mbps होगा minimum इसके उपर ही जागा जगभी भी जाएगा तो भी 90 का मतलब ही होता है भी 60 होगा तो 60 Mbps और 90 होगा तो 90 Mbps उसका minimum होगा maximum तो वो 200 तक जाएगा या 300 तक जाएगा जो इस card का है तो यह भी 90 और भी 60 का मतलब होता है उसके बाद इसके उपर लिखा हुआ U3 का मतलब होगा है कि यह 3rd generation class है 1st generation आ गया, 2nd generation आ गया और यह 3rd generation है जिसमें change करके SDXE 2 लाया गया, V90 लाया गया तो यह सारा features U3 card में आपको मिलेगा जो 3rd generation card होता है तो U3 का मतलब होगा है कि यह 3rd generation का यह card है उसके बाद आपको इसमें लिखा होगा C के अंदर 10 एक छोटा सा आपको दिखाई दे रहा होगा C, उसके अंदर में 10 लिखा होगा मतलब class 10 card है, class 10 जो card होता है, HDXE 2 या V90 जो card होता है वो class 10 card होता है, कहीं पर आपको लिखा होगा C के अंदर 5, कहीं पर C के अंदर 2 मतलब class 2 card है, class 5 card है, जो सबसे higher capacity का आजकल card आ रहा है, वो C10 आ रहा है जो 4K, 5K, 6K, 8K फाइल को record करता है, जो आपका camera, आपका mobile वगएर है मैं आजकल आ रहा है या card या format हो जाता है, बीना copy किये हुए, और आपको वो file चाहिए, तो उस case में अगर आपका card में recovery का option नहीं होगा, तो आप recover नहीं कर पाएंगा, आपका सारा data चला जाएगा ऐसे मेरे साथ बहुत बार हो चुका है, जैसे last example आपको दे रहा है, जो last में ने film किया था मचली, उस film में भी हमारा card format हो गया था, हम लोग उसको data को copy नहीं किये थे, पूरा दिन shoot किये हैं, और अगला दिन जब हम लोग shoot करने गया हैं, तो card को format करके लगाना हो था था, क् करके लिए हो तो, card format हो गया, और card format हो गया, अग कंप्यूतर से format नहीं हो तो उसके पूरा दिन shoot हो गया, पूरा दिन shoot भी हो गया will form it, और धिन 알고 connects, तो कर Meinlor Rider को copy को, शора कि हो तो card को पर जब हम लोग रखा नहीं किये थे, और वो format लिए तो card को, जब हम लोग YOUR ee dares, तो बहुत मुश्किल से recovery हुआ लेकिन ना ही का विराबर समझे क्योंकि file का size बहुत जादा छोटा हो गया था और वो पूरा blur blur और पूरा out focus और defocus बहुत मतलब गंदा file आया था recovery करने को वाद क्योंकि उस card में recovery का option नहीं था अगर वो recovery का option रहता उस card में तो हम लोग उसको recover कर लेते और हमारा पूरा दिन का जो shoot था पूरा दिन का जो मेहनत था पूरा दिन का खर्च था जो पैसा जो खर्च होता है शूटिंग करने में वो बच जाता तो यह आपको ध्यान देना हुआ कि आपका card में recovery का option है कि नहीं मतलब यह 300 EPS का file को read करेगा आर का मतलब read करेगा आप अगर file को देखिएगा तो 300 EPS के file का speed से वो आपको दिखाएगा लेकिन write करेगा इस पर आप copy कीज़ेगा recording कीज़ेगा आपने computer से तो maximum जो होगा सोनी का एवन camera है उस camera से यही card को use करके तो 6 के file आसानिस हो जाता है 8K file को record करने के लिए यह card बिल्कुल नहीं है अलागि company तो इसको परचार करता है कि 8K को record करेगा लेकिन 8K को record करने के लिए card मैं मतलब recommend नहीं करूँगा रीड करेगा 1700 Mbps मतलब समझ रहा है मेरा जो SSD है उसका जो maximum speed है वो 500 है और वो card का speed है वो 1700 Mbps है तो मेरा SSD से भी fast वो card है इतना ज्यादा fast होता है वो card और वो card ही हो जो होता है यह दोनों card है फर्क है किवाल size का यह card size में बड़ा है और यह file size इसका read or write speed है वो भी काफी बड़ा है 1200 Mbps तक का है यह आपको काफी जरूरी होता है खरीदने से पहले हाँ यह card फोड़ा सा महंगा मिलेगा आपको market में SDXC2 card होता है थोड़ा सा महंगा मिलता है comparison तो यह वाला card जो आजकल आपका sandisk का जो खांदानी card जिसको हम लोग करते हैं यह खांदानी card है तो यह सस्ता आपको मिल जागा market में क्योंकि SDXC2 नहीं है यह देखिए इसका पहश्चानने के काहल तरीका है SDXC1 और SDXC2 का यह पीछे में अगर सिंगल पट्टी है यह जो golden पट्टी आपको दिखाए दे रहा है अगर सिंगल है यह अगर 64GB का card अगर 2500-3000 के बीच में आ रहा है तो यह SDXC2 card 64GB का 6000 के आसपास आएगा तो यह फारक है लेकिन इसमें आपका यह होता है कि यह आपका future proof हो जाता है अगर आप एक वार खरीदते हैं तो दुबारा आपको card खरीदने का जुरत नहीं पड़ेगा और suppose अगर आ मेरा यह camera इस card को support नहीं करता है HDXC1 card खंदानी card जो इसको support नहीं करता है इसको लगाएंगे तो error बतायता है और यह card मेरा sound device में यह card मेरा audio recording में use होता है और यह HDXC2 card है यह card को मेरा camera support करता है जो 4K को record करता है तो यह काफी जरूरी होता है कि ऐसा समान खर दें जो future proof हो तो उमीद है कि आगे से जबी भी अपना card खर देंगे तो इन सारे बातों को ध्यान में रख कर देंगे क्योंकि पैसा तो लगता है सबको एक बार लेकिन future proof हो जाता है अगर आपका समान आपका guidance को काफी आदा अंदर से satisfaction आता है काफी आदा खुसी आता है कि अब हम 2-3 साल त सरीत के गलती कर चुका हूँ तो मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरे subscriber मेरे viewers इस तरह का गलती करें और उनको भी पैसा का मतलब loss हो तो इसके लिए मुझे information share करना आपके साथ काफी जरूरी हो गया तो उमीद है कि आपको भी आज का वीडियो अच्छा लगा हुआ अच्छा लग